broccoli paratha बनाने की विधि। गर्म पैन में तेल, बारीक कटा प्याज, नमक, हरी मिर्च डालकर दो मिनट के लिए हम सौटे करेंगे। और अब इसमें डालते हैं ये Broccoli, इसे भी अच्छे से सौटे करेंगे। अब इसमें ये आमचूर पाउडर, कड़ी पत्ता, धनिया पाउडर और नमक भी डालकर मिलाकर अच्छे से एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए ये हमारी स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। अब जो है गूंदा हुआ आटा लेकर इसके हम लोई बनाते हैं और इस तरह हाथों से दबा दबा कर इसे बड़ा कर लेंगे थोड़ा। अब इसमें बीच में ये स्टफिंग रखेंगे और इसे हम इस तरह से बिल्कुल बंद करके सील कर देंगे। अब थोड़ा सूखा आटा इस पर लगाते हैं और बिल्कुल एक रोटी की तरह हम इसे बेलेंगे। और देखिए यहाँ पे ये तैयार रोटी को अब इस गर्म तवे पर हम सेकेंगे। ऊपर से मक्खन भी लगाकर अब जो है एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे गर्मा गर्म अचार के साथ ऐसे ही या फिर चाकू से काटकर टुकड़ों में करके भी इसे हम खा सकते हैं।